हलो मैं हूँ आपके साथ प्रेणा शर्मा और आप देख रहे हैं The Fact India इन दिनों बॉलिवुड का एक कपल अपनी शादी को लेकर चर्चाओं में हैं जिसे लेकर हम आपको लगातार अपडेट भी दे रहे हैं मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार दिसंबर के फर्स्ट वीक में शादी करने जा रहे कैटरिना कैफ और विकी कोशल के घर शगुन भी पहुचने लगे हैं सूत्रों के मताबिक विकी कोशल की मा वीना कोशल ने अपनी होने वाले बहु के लिए ये दिवाली काफी खास बना दी दरसल उन्होंने अपनी बहु के लिए एक खास तौफा भेजा है जिसमें सारा शगुन मौजूद है दरसल भारतिय परंपरा के अनुसार शादी तै होने के बाद दुला और दुलहन के परिवार को शगुन के रूप में उपहार भेजा जाता है और यही शगुन वीना कौशल ने अपनी होने वाली बहु केटरीना के लिए भेजा है चलिए आपको बताते हैं कि शगुन में क्या-क्या चीजे शामिल थी सबसे पहले तो इसमें एक चॉकलेट हैंपर था जिसमें हैंडमीट डार्क चॉकलेट्स थी क्योंकि इस चॉकलेट्स केटरीना को काफी पसंद है शायद इसलिए उन्हें चॉकलेट बॉय विकी भी पसंद आए खैर भारतिय मिठाईयां और नमकीन के अलावा इस शगुन में कुछ साडियाओं गहने भी थे यानि की पूरी तयारियां शुरू हो चुकी है इन लव बर्ड्स की शादी की विशे शादी की खबरों की अफ़वाइ सुर्खियों में चाही है विकी और कैट्रीना इन खबरों पर चुप जरूर है लेकिन दोनों ने दिवाली पार्टी साथ में प्रड्यूसर आर्टी शेटी के घर पर की केतरीना और विकी के करीवियों की मानें तो दोनों एक दूसरे को काफी जादा पसंद करते हैं एक दूसरे को लेकर काफी obsessed भी हैं खासकर विकी कोशल उनकी बाथ करें तो वे बहुत romantic हैं और हर पल अक्टरिस के साथ ही रहना पसंद करते हैं और इसका खुलासा बहुत पहले भी हो चुका है क्योंकि डीटिंग की खबरे जब मीडिया में आई थी उस समय विकी को कई बार एक्टरेस के घर के आसपा स्पॉट किया गया वैसे एन ओफिशली दोनों का वेडिंग वेन्यू भी आउट हो चुका है और एक रॉयल वेडिंग होने वाली है राजस्थानी ठाट बाट से ये शादी सवाई माधुपूर में बरवाडा के सिक्स सेंस पोर्ट में होगी और ये पसंद ही एक्टरेस की ही बताई जा रही है वैसे अभी तक गेस्ट लिस्ट के बारे में कोई खबर सामने नहीं आई है लेकिन लगता है कि रणबीर कपूर, आलिया भट और सल्मान खान इस वेडिंग का हिस्सा जरूर होंगे क्योंकि हाल ही में केटरीना ने कहा था कि वो कोई भी ग्रजिस नहीं रखना चाती है उन्होंने ये बात अपने एक इंटरव्यू में कही थी वहीं एक्टरेस की अक्षे कुमार संग फिल्म सूर्यवांशी रिलीज हो चुकी है जो की बॉक्स ओफिस पर धमाल मचा रही है कैटरीना और अक्षे पर फिल्म आया गया गाना लोगों को काफी पसंद भी आ रहा है इस फिल्म के प्रोमोशन की स्टोरी विकी कौशल ने अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट की थी इसे आपको ये जोड़ी कितनी पसंद है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा नमस्कार